अब देखो आज जो next question हम लेने जा रहा है जेएडवांस सीरीज में वो question अगेन हम लेने जा रहा है ये question तुम बोल सकते हो collision का थोड़ा concept है और थोड़ा concept यहाँ पे लगने वाला है किसका relative velocity का अब question में क्या बोल रहा है question में बोल रहा है a small ball of mass M is connected by an inextensible massless string of length L with another ball of mass 4M they are released with zero tension in the string from a height h as shown in figure find the time when the string becomes taught for the first time after the mass M collide with the ground take all collision to be elastic तो question में क्या given है question में यहाँ पे given है कि यह है तुम्हारा ground यह हो गया तुम्हारा ground और इस ground पे यहाँ पे यह दोनों ball टकराने वाली है इसका mass यहाँ पे दिया हुआ है 4M question में दी हुई है M की value कितनी दी हुई है M की value दी हुई है वहाँ पे 4M तो यहाँ पे जो ball है यह ball है इसका mass capital M है यह connected है with a string और यहाँ पे एक और ball है जिसका mass वहाँ पे कितना दिया गया है M initially जब दोनों को छोड़ा गया है तो बताओ इन दोनों के बीच में कोई tension है क्या और अगर इन दोनों के बीच में कोई tension नहीं है इसका मतलब है कि यह जो ball है यह ball move कर रही है under gravity और यह ball भी move कर रही है under gravity आजा यह जो ball है यह ball देखो initially कितनी height पे थी जिस time पे release किया गया था तो जिस time पे हमने ball को release किया है उस time पे height h है इसका मतलब है कि जब यह ball ground को hit करने वाली होगी तो उस time पे इसकी velocity अगर v है तो इसकी velocity भी वहाँ पे v होगी और v जो रहेगा बताओ वो root 2gh होगा किनी हो का हो आपर free fall हो रहा है तो हमने formula apply कर दिया v square equals to u square plus 2s तो v जो final velocity निकल के आएगी वो निकल के आएगी root 2gh तो यह diagram तो है collision के पहले अब बताओ जैसे ही collision complete होगा अब after collision check कर ज़रा बताओ जैसे ही collision complete होगा collision हमारा perfectly elastic है तो यह ball अगर v velocity से टकराएगी तो यह ball v velocity से वहाँ पे क्या कर जाएगी rebound कर जाएगी और हमें मालूम है collision का time interval कैसा होता है collision का time interval बहुत ही small होता है तो जिस time पे यह ball टकराएगी और rebound करेगी तो उस time को हमें neglect करना है तो उस time पे इस ball की velocity अभी भी कितनी लेंगे वी लेंगे दैना वी इस ball की velocity है जिस time पे यह ground को hit करने वाला है और हमने क्या बोला है हमने बोला है collision का time interval small है उस small time को neglect करोगे तो अभी भी हम इस ball की velocity क्या मानेंगे V मानेंगे अब चाहो तो इस ball को तुम numbering कर दो इस ball को बोल दो A इस ball को बोल दो B तो ये मैंने diagram draw किया है just after collision तो जैसी ball भी ground को hit करेगी वो V से वहाँ पे क्या कर रही होगी rebound कर रही होगी अब imagine करो कि हमारे पास एक observer है और ये observer इस ball पे ही बैठा हुआ है अब बताओ किसी अगर हम एक ball पे बैठ के दुसरी ball को देखेंगे तो होगा ग्राउंड फ्रेम में देखोगे तो ग्राउंड फ्रेम में बाल A नीचे की और जाएगी बाल भी उपर की और आ रही होगी और ये तो जो observer A पे बैठा है उसको B ball अभी कितने distance पे दिखाई दे रही है उसको B ball अभी L distance पे दिखाई दे रही है अच्छा अब इस observer की अगर बात करें तो बताओ इस observer को velocity कितनी दिखाई देगी इसको जो velocity दिखाई देगी बताओ वो relative velocity होगी कि नहीं होगी ball A है ये ball B है और अगर हम ball A पे बैठके ball B को देख रहे हैं तो ball B हमें 2V से उपर आते हुए दिखाई देगी वहाँ पे अच्छा अब बताओ ये relative velocity constant रहेगी या variable रहेगी तो हमें मालूम है कि relative velocity तभी change होगी जब वहाँ पे relative acceleration होगा अब बताओ इस case में relative acceleration क्या होगा इस case में अगर relative acceleration की बात करें दोनों का acceleration g downward same direction में same direction में relative में subtract होता है तो relative acceleration 0 है कि नहीं 0 है अब बताओ relative acceleration अगर 0 है इसका मतलब है कि ये जो relative velocity रहेगी ये हमारी constant रहेगी तो अगर हम A पे बैटके B को देखेंगे तो B2V से उपर आ रहा है कुछ time बाद A और B बताओ कुछ time बाद A और B collide कर रहे है कि नहीं collide कर रहे है अच्छा इस observer की अगर बात करें तो इस observer को ये ball अभी कितने distance पे दिखाई दे रही है L कुछ time बाद इस observer को ये ball अपने सामने दिखाई दे रही है इसका मतलब है कि इस ball ने कितना distance travel किया तो इस ball ने L distance travel किया L relative है तो formula वहाँ पे use करोगे V relative equals to D relative by T तो जो भी time रहेगा वो हो जाएगा L upon 2V V की value root 2GH बाद में हम क्या कर देंगे place करेंगे तो ये वो time होगा जिस time पे दोनों ball वहाँ पे क्या कर रही होगी collide कर रही होगी वहाँ पे अच्छा जब हम बात करते हैं relative velocity की जब मैंने बोला relative velocity की तो basically जो 2V velocity है ये दिखाई देरी इस observer को तो इसको हम यहाँ पे velocity of approach भी बोलेंगे की नहीं बोलेंगे वहाँ पे और question में क्या बोल रहा है जितने भी collision है सभी collision वहाँ पे क्या है सभी collision वहाँ पे perfectly elastic है तो इसका मतलब यह हुआ कि E की value अगर 1 है तो E को हम क्या लिखेंगे E को हम लिखेंगे velocity of separation upon velocity of approach और बताओ ये कितने से टकरा रही है अगर हम A पे बैठके B को देखेंगे तो हमें सब हमेशा velocity 2V रहेगे तो बताओ velocity of approach 2V E की value 1 तो यहां से जो velocity of separation आएगी वो भी कितनी आएगी 2V आएगी या नहीं आएगी इसका मतलब यह हुआ कि जैसे collision complete होगा जैसे ही collision complete होगा और ये ball A है ये ball B है और अगर हम किसी भी एक ball पे बैठ जाए तो अब इस observer को ये ball कितने से दूर जाते हुए दिखाई देगी इसको velocity of separation 2V दिखाई देगा अच्छा दोनों ball के बीच का distance अभी कितना है 0 जब string tight होने जा रही होगी तो उस time पे diagram फिर सा ऐसा बने आई नहीं बनेगा ये A ये B अब बताओ जो observer ball पे बैठा है बताओ उसके लिए ball B कितना नीचे चली गई L नीचे चली गई कितनी velocity से गई 2V से गई तो इस ball को फिर से नीचे जाने में time कितना लगा तो इस ball को नीचे जाने में जो time लगेगा वो फिर से T' होगा T' की value L upon 2V होगी और जैसे ही time L by 2V होगा अब ये string हमारी वहाँ पे क्या होगी first time tight हो जाएगी तो जो total time लगता है T की value वो T' प्लस T है T' प्लस T का मतलब क्या हो गया 2L by 2V ये हो जाएगा L by V तो ये हो जाएगा L V का मतलब क्या हो गया V का मतलब हो गया root 2GH तो यही हमारा वहाँ पे क्या होगा total time होगा जिस time पे ये string first time वहाँ पे क्या हो रही होगी tight हो रही होगी तो question में हमने एक तो concept use किया है किसका elastic collision का concept use किया है यहाँ पे किसका relative motion का तो एक बार इस question को तुमें फिर से solve करके देखना है और check करना है कि concept हमने सही use किया है या नहीं use किया ठीक है तो note down कर लो इसका अब वहाँ पे